नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको complex numbers and its fundamentals की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम डिफाइन करेंगे argument z। Argument z basically एक तो हमारा ये कैपिटल ए से होता है और एक स्मॉल ए से होता है। तो हम दोनों को देखेंगे और दोनों में फ़र्क भी देखेंगे। जब किसी complex number को हम पोलर फॉर्म में लिखते हैं, जैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे इसको हम आर कंसीडर करते हैं और इसको थीटा, तो ये होता है आर कॉमा थीटा। अब यहाँ पे ये जो थीटा होता है ना, इसको बोलते हैं हम Arg(z) और इसको principal argument बोलते हैं। अब अगर इसी को हम यहाँ पे टू पाई से रोटेट कर दें तो हमारा ये क्या हो जाएगा, r comma theta plus two pi, ठीक है। और ये रिप्रेजेंटेशन एक ही पॉइंट का है। और इस तरह से हम एक मरतबा और अगर इसको टू पाई से रोटेट कर दें तो यहाँ पे ये फोर पाई हो जाएगा। तो एक एक ही पॉइंट के कितने रिप्रेजेंटेशन हो सकते हैं, इनफाइनाइट रिप्रेजेंटेशन हो सकते हैं। यहाँ पे जो प्रिंसिपल वैल्यू है यानी कैपिटल Arg(z) है वो क्या है, थीटा है। और यहाँ पे जैसे ही इसमें हमने एक भी टू पाई ऐड किया तो अब ये क्या हो गया, ये वाला Argument, यानी यहाँ पे ये हो गया Argument. तो बेसिकली ये जो Argument है ये हमारा क्या है, सेट है। और ये सेट हमारा किस तरह से, यहाँ पे हम देख सकते हैं argument z two n pi plus principal value of z n belongs to Z, ये इन एलिमेंट्स का कलेक्शन है। तो I hope आपको जो है दोनों में फ़र्क समझ में आ गया होगा। अब हम फाइंड आउट करेंगे प्रिंसिपल वैल्यू। तो बेसिकली हम प्रिंसिपल वैल्यू अगर फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है, तो हम इसको भी फाइंड आउट कर लेंगे। क्या करना है इसमें, टू एन पाई ऐड कर देना है बस, उसका जो सेट बन जाएगा वही हमारा स्मॉल आर्ग्यू जेड होता है। अब यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना है प्रिंसिपल वैल्यू। सबसे पहले एक चीज़ याद रखते हैं कि प्रिंसिपल वैल्यू जो है यानी Arg(z) जो है वो माइनस पाई और पाई के बीच में होता है। अब अगर कोई यहाँ पे आपको लिख के दे दे कि Arg(z) जो है वो हमारा आया है थ्री पाई बाई टू, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि थ्री पाई बाई टू क्या है, ग्रेटर देन पाई है। और जबकि यहाँ पे Argument हमने z की रेंज क्या बताई है कि माइनस पाई और पाई के बीच में रहेगा। तो इसका मतलब Argument की value three pi three pi by two नहीं हो सकती। तो कभी भी अगर हम टेन की इन्वर्स करके फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हों तो ये चीज़ का ख्याल रखेंगे कि यहाँ पे माइनस पाई और पाई के बीच में लाना पड़ेगा। अभी हम सीखेंगे कि किस तरह से इसको हम फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो देखो Arg(z) होता क्या है। अगर हमारा पॉइंट फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो Arg(z) क्या हो जाएगा, सिंपली हम इस तरह से यहाँ पे ये जो एंगल आएगा वही हम निकाल सकते हैं। और किस तरह से निकालते हैं, टेन करके। यहाँ पे इसको हम हाइट मानते हैं, इसको बेस, और टेन थीटा बराबर क्या होता है, हाइट अपॉन बेस, हमें थीटा वहाँ पे जो मिलेगा वही Arg(z) होगा। दूसरा, अगर ये सेकंड क्वाड्रेंट में है तो Argument हमारा क्या होगा, ये होगा। और इसको किस तरह से फाइंड आउट करेंगे ये भी अभी हम बताते हैं। और तीसरा, यहाँ पे जब जो है ना थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो Arg(z) जो है वो हमारा ये होगा।
ये वाला इस तरह से नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पर हम देख सकते हैं Argument z की रेंज क्या है, माइनस पाई पाई के बीच में है, और अगर हम इस तरह से लेते तो यहाँ तक तो पाई हो जाएगा और ये पाई से ज़्यादा हो जाएगा। तो अगर थर्ड क्वाड्रेंट में है या फिर फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो हम क्लॉकवाइज लेंगे। और कॉम्प्लेक्स में हम जानते हैं कि जब भी हम क्लॉकवाइज चलते हैं तो उससे पहले हम क्या लगा देते हैं, माइनस लगा देते हैं। अब यहाँ पे देखो, ये तो हो गया हमारा ओवरव्यू। अब अगर हमें कोई complex number दे रखा हो तो हम Argument फाइंड आउट कैसे करेंगे, उसको हम जो है स्टेप बाय स्टेप सीख लेते हैं। मान लेते हैं कि हमें कोई नंबर इस तरह से दे रखा है। अब यहाँ पे एक्स वाई हमारा कुछ भी हो सकता है, प्लस वन माइनस वन या फिर पॉजिटिव वैल्यू निगेटिव वैल्यू कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है कि हमें tan inverse mod y upon x ले लेना है। अब मॉड जैसे ही लेंगे तो अब यह ये चाहे निगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, हमें कोई लेना देना नहीं है, ये हमेशा यहाँ पे पॉजिटिव देगा। तो इसकी रेंज हमारी क्या हो जाएगी, इसको हम अल्फ़ा मान लेते हैं, और इसकी रेंज जो है वो ज़ीरो पाई बाई टू से हो, ज़ीरो पाई बाई टू में हो जाएगी। तो पहले क्या करना है कि नंबर हमें दिया होगा और उसमें जो है मॉड वाई अपॉन एक्स लेना है, उसका टेन इनवर्स निकाल लेना है और जो वैल्यू आएगी उसको हम अल्फ़ा से डिनोट कर देंगे। तो साथ के साथ हम एक एग्जांपल भी ले लेते हैं। हमने z ले लिया माइनस वन माइनस आई, इस तरह से ले लिया। तो अब यहाँ पे देखो टेन इनवर्स, यहाँ पे y हमारा क्या है माइनस वन है, x क्या है माइनस वन है, और इसका मॉड लेंगे तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स वन, और टेन इनवर्स वन हमारा क्या होता है पाई बाई फोर। तो यानी अल्फ़ा हमारा क्या हो गया पाई बाई फोर हो गया। अब यहाँ पे Argument z, argument z को हम थीटा, थीटा से डिनोट करते हैं। अब यहाँ पे देखो x अगर हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो है और y हमारा अगर ज़ीरो है, यानी इस एक्सिस पे अगर कोई नंबर दे रखा हो, जैसे वन टू थ्री या कोई भी रियल नंबर अगर हमें दे रखा है यहाँ से लेके इससे आगे, तब हमारा Argument z क्या हो जाएगा थीटा, क्योंकि यहाँ पे हम देख सकते हैं एंगल क्या बनाएगा ज़ीरो डिग्री का, तो थीटा हो जाएगा। और अगर x ग्रेटर देन ज़ीरो है और y ग्रेटर देन ज़ीरो है तो हमारा क्या आ जाएगा सिंपली ये जो हमारा tan inverse mod y upon x alpha आया, यानी अल्फ़ा के इक्वल आ जाएगा। और अगर हमारा x ज़ीरो है और y ग्रेटर देन ज़ीरो है, यानी कि हमारा इस एक्सिस पे है, ठीक है, अगर इस एक्सिस पे है तो ये हमारा Argument z क्या आ जाएगा पाई बाई टू। अब क्या केस है कि x अगर हमारा लेस देन ज़ीरो है, y ग्रेटर देन ज़ीरो है, हम क्या कर रहे हैं यहाँ से चल रहे हैं, हर हर जगह पर देख रहे हैं, ठीक है। तो इसको कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है, जो थोड़ा समझ लेंगे तो ये चीज़ याद हो जाएगी खुद ब खुद। फिर हम कहाँ जाते हैं, x लेस देन ज़ीरो और y ग्रेटर देन ज़ीरो, यानी कि हम यहाँ आते हैं, ठीक है। और जब हम यहाँ आते हैं तब हमारा Argument z क्या आएगा। अब देखो Argument z तो हमारा ये होता है, यहाँ पे टोटल कितना है, ये पाई, पाई है, ठीक है, और यहाँ पे ये जो एंगल आएगा ये हमारा अल्फ़ा होगा। सिमिलरली यहाँ पे ये अल्फ़ा होगा और यहाँ पे ये चीज़ जो है यही चीज़ अल्फ़ा हो जाएगी। तो यहाँ पे ये क्या हुआ, टोटल पाई है, पाई में से अल्फ़ा निकाल देंगे तो हमें ये चीज़ मिल जाएगी जो कि हमारी Arg(z) होगी। वही चीज़ यहाँ पे लिखी है, पाई माइनस अल्फ़ा। अब अगर x हमारा लेस देन ज़ीरो है और y is equals to zero है, यानी कि हमारे अगर निगेटिव रियल नंबर्स हैं, निगेटिव रियल नंबर्स होंगे यानी कि इस लाइन पे होंगे, तो हमारा एंगल क्या बनेगा, पाई बनेगा। वही चीज़ यहाँ पे लिखा है। अब हम आते हैं यहाँ पे, देखो x अगर हमारा लेस देन ज़ीरो है और y भी हमारा लेस देन ज़ीरो है, जो कि हमने यहाँ पे ये एग्जाम्पल देखा, ठीक है, x भी जो है लेस देन ज़ीरो, y भी लेस देन ज़ीरो, यानी कि यहाँ पे है, अगर हमारा इस क्वाड्रेंट में है तो हमारा Arg(z) क्या आएगा, देखो यहाँ पे टोटल ये कितना बनाता है, ये पाई बनाता है, और Arg(z) जो है वो हमारा क्या होता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई माइनस दिस अल्फा, ठीक है, पाई माइनस दिस अल्फा। लेकिन एक चीज़ देखो, यहाँ पे हमने इसको लिया है क्लॉकवाइज, जबकि कॉम्प्लेक्स में जो पॉजिटिवली ओरिएंटेशन होता है वो हमारा एंटी क्लॉकवाइज होता है। तो हम क्या करेंगे, इससे पहले निगेटिव लगा देंगे। जब भी हम पॉजिटिव चलते हैं ना कॉम्प्लेक्स में, तो हम निगेटिव लगा देते हैं। पॉजिटिव माने क्लॉकवाइज अगर हम चलते हैं तो हम आगे माइनस का साइन लगा देते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा ये जो आएगा ये पाई माइनस अल्फ़ा आएगा, चूँकि यहाँ पर ये क्लॉकवाइज है इसीलिए हम यहाँ पे माइनस लगा देंगे। तो ये हो जाएगा माइनस का पाई माइनस अल्फ़ा। अगर x हमारा लेस देन ज़ीरो है और y भी हमारा लेस देन ज़ीरो है, तो इसका मतलब ये जो हमने एग्जाम्पल लिया था यहाँ पे x भी लेस देन ज़ीरो है, y भी लेस देन ज़ीरो है, और ये हमारा क्या आया अल्फ़ा, अल्फ़ा हमारा पाई बाई फोर आया। तो अगर हम Arg(z) की बात करें तो यहाँ पे हम कैसे निकाल लेंगे, Arg(z) is equals to minus का पाई माइनस अल्फ़ा, और ये हो जाएगा माइनस का, और ये हमारा हो जाएगा पाई बाई फोर, और यहाँ पे इसको हम इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये माइनस का थ्री पाई बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा इसमें बिलोंग भी करेगा, ये भी चेक करते रहेंगे माइनस पाई से पाई के बीच में। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट केस क्या है कि x is equals to अगर ज़ीरो है और y हमारा लेस देन ज़ीरो है, यानी इस एक्सिस पे है, ठीक है, तो हमारा क्या आएगा, चूँकि हमारा इस तरह इधर से तो ले नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे पाई से ज़्यादा हो जाएगा, इधर से ही लेना पड़ेगा, और इधर से लेंगे तो क्लॉकवाइज हो जाएगा, और क्लॉकवाइज जब भी हम लेते हैं कॉम्प्लेक्स में कोई चीज़, कोई भी कर्व लें या कोई भी एंगल लें, तो उससे पहले हम निगेटिव लगा देंगे। तो यहाँ पे ये यहाँ पे होगा ना पाई बाई टू एंगल बनाएगा तो हम माइनस पाई बाई टू लिख देंगे। सिमिलरली अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो ये माइनस का अल्फा हो जाएगा, यानी x अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है और y हमारा लेस देन ज़ीरो है। तो ये हमारी सारी वैल्यूज़ हो गई। इनको इस तरह से याद भी कर सकते हैं, लेकिन वैसे याद करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो I hope आपको जो है Argument निकालना समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।